नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं आपको इलेक्ट्रिकल या प्लम्बिंग का कार्य करते समय जब हम ग्राइंडर यूज करते हैं, ठीक है, तो दोस्तों जो उनसे निकलने वाला जो ईंटों का धूल होता है, ठीक है, वह हमारे शरीर के अंगों को, हमारे शरीर को किस प्रकार से नुकसान पहुंचाता है, इसी के ऊपर मैं यह वीडियो बनाया हूं दोस्तों। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि दोस्तों जैसे जैसे हमारी जो उम्र है, ठीक है, वह ढलता है, उसी प्रकार से कई प्रकार के रोग जो होते हैं हमारे शरीर में लगने लग जाते हैं, ठीक है। इससे पहले ही अगर आप उन बीमारियों के प्रति अगर जागरूक हो गए तो उन बीमारियों को दोस्तों कुछ हद तक कम किया जा सकता है। तो आइए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आप चैनल में नए हैं चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके उसका जो मोड है उसको आप पर क्लिक करके रखिए इस तरह के वीडियोस को पाने के लिए। तो आइए दोस्तों अब हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसे हम eye protection या फेस में कुछ कपड़े वगैरह नहीं यूज करते हैं, ठीक है, और डायरेक्ट ही कटिंग करते हैं, ठीक है, तो दोस्तों जो धूल के कण हैं, ठीक है, वह सांस के द्वारा हमारे नाक और मुंह के द्वारा अंदर चले जाते हैं। उससे होता क्या है दोस्तों, जैसे फेफड़े का रोग, श्वास रोग और जो इन्फेक्शन होते हैं फेफड़े का, वह स्टार्ट हो जाते हैं, दमा वगैरह रोग, ठीक है, जितने भी श्वास संबंधित वह स्टार्ट हो जाते हैं धीरे धीरे, मतलब डायरेक्ट नहीं होगा या दोस्तों कई जब समय हो जाता है काफ़ी, तो जब ये जो गले के पास जमा हो जाते हैं जो धूल है के कण है, ठीक है, वह इफेक्ट डालती है, ठीक है, तो समय के अनुसार ही यह यूज होता है। और जो आँख आँख हो गया, ठीक है, तो आँखों में कई प्रकार के इन्फेक्शन हो जाता है, जो इस प्रकार से डायरेक्ट जब हमारे आँखों पर आता है ये इसका धूल, तो ठीक है। अब दोस्तों रही बात जो सर की, ठीक है, अगर दोस्तों हम सर में प्रोडक्शन यूज नहीं करते हैं, ठीक है, तो दोस्तों होता क्या है कि जो सर के जो बाल हैं, ठीक है, और जो जैसे चेहरे पर पड़ा, ठीक है, तो वहाँ पास हल्के फुल्के फोड़े फुंसी वगैरह भी उत्पन्न हो जाते हैं। यह हमने कई आ, आ, साथियों के आ, साथ में देख लिया है कि यह यह इफ़ेक्ट होता है। और जो आइज़ होता है, ठीक है, उसमें इन्फेक्शन हो जाता है, आँख आँख से आंसू निकालते हैं, ठीक है, उससे बचे कैसे दोस्तों। दोस्तों जैसे हम पहले अपने मुंह, नाक और सर को ढकने के लिए स्कार्फ यूज करेंगे, क्योंकि दोस्तों जब यह कई प्रकार से लिपटता है, ठीक है, तो दोस्तों जो धूल के कण है क्रम बाई क्रम, जैसे पहले मोटा कण बाहर हुआ, फिर उससे कम आ, अंदर गया, फिर वह भी फिल्टर हुआ, इस प्रकार से फिल्टर से फिल्टर कई बहुत बारीक ही अंदर जा पाता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों जैसे हम आ, शर्ट यूज करेंगे और लोअर, तो यह सही होता है, क्योंकि जो कचड़े हैं, जो धूल के कण है, वह बाहर ही शर्ट पर ही रह जाएगा बाहर। अब दोस्तों बचा कौन सा अंग हमारा, जैसे आँख हो गया, ठीक है, तो आँखों के सुरक्षा के लिए दोस्तों सेफ्टी चश्मे का उपयोग करें, क्योंकि सेफ्टी जो चश्मे होता है वो इस प्रकार से डिजाइनिंग ही किया जाता है कि किसी भी जगह से जो धूल के कण है और जो कचड़े वगैरह है वह आंखों के अंदर न जाए, उसमें अंदर न जाके वहाँ कोई प्रभाव न डाले, क्योंकि दोस्तों जो आँख होती है वह सबसे कमज़ोर अंग होता है शरीर का, ठीक है, क्योंकि वह आँखों का इन्फेक्शन ना हो, इसलिए चश्मे का उपयोग करिए, ठीक है। अब दोस्तों जैसे हमारा जो शूज़ है उसको भी उपयोग करिए, एक कंडीशनल से स्लीपर पहना हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से होती है, इस प्रकार आप प्रोडक्शन करिए भविष्य के लिए।